अउसर देने के लिए काम करेंगे बीते देस वर्षों में आपने देखा हैं हमने मेडिकल कॉलेज के संग्या दो गुनी की है एम्स की संग्या तीन गुनी की है स्वरोजगार और स्टार्ट उसमें आईतियासिक बड़ोत्री हुई है हमने भारत को दुनिया का सब दूसरा से बड़ा मोबाइल मैनिफेक्टर बनाया है अब इलेक्ट्रोनिक्स सेमिकंडक्टर और ऐसे नए सेक्टरस में और तेजी से काम किया जाएगा हमने देश के डिफेंस प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट को बढ़ाने का प्यास किया है हम तब तक नहीं रुकेंगे जब तक देश का डिफेंस सेक्टर आत्मन निर्भर नहीं बन जाता हम अपने युवाओं को सिख्षा रोजगार स्वरोजगार हर शेत्र में ससक्त करेंगे किसानों के लिए बीच से बाजार तक आदुनिक नीतियों को बनाने का काम और प्रात्पिक्ता पर होगा दलहन से लेकर खाड्य तेल तक हम अमारे किसानों को हर छेत्र में आत्मन निर्भर बनाने के लिए काम करते रहेंगे साथियों आने वाला समय ग्रीन एरा है हरी द्यूक का है आज भी हमारी सरकार की नीतिया प्रगती प्रक्रती और संस्क्रती के समागम की है हम ग्रीन इंडिस्ट्रिलियाजेशन पर निवेश बढ़ाएंगे ग्रीन एनर्जी हो या फिर ग्रीन मोबिलिटी हम भारत को सबसे आगे ले जाएंगे भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी एकॉनमी बना लिक लिए एन्डिये सरकार पूरी शक्ती से काम करेगी भाई और भेनो आज का भारत बैश्विक समाधान का हिस्सा भी बन रहा है हमने कोरोना के दोरान देखा है कि कैसे भारत की वैक्सिन केपिसिटी ने दुनिया को संकट से बचाने में मदद की हमारे चंद्रयान ने चंद्रमा के साउथ पोल पर लेंडिंग करके स्पेस एक्स्प्रोरेशन के नए रास्ते खोले हैं क्लाइमेट चेंज से लेकर फूड सिकुरिटी तक जो भी विशय दुनिया के सामने हैं भारत उनके लिए काम करना अपनी जिम्मेदारी समझता है भारत ग्लोबल सप्लाइज चेंड को स्टैबिलिटी और डाइवर्सिटी देना भी अपना दाईत्व समझता है इसलिए भारत आज विश्व बंदू के रुपे सबको गले लगा रहा है मुझे भी स्वास है मजबुत भारत मजबुत दुनिया का एक मजबुत स्तंब सिद्ध होगा साथियों 21 सदी के भारत को आगे बढ़ना है तो उसे करप्षन पर भी लगातार तेज प्रहार करना ही होगा डिजिटल इंडिया और टेक्नोलोजी ने करप्षन का नेक रास्ते बंद किये है लेकिन ये भी सच है कि करप्षन के खिलाब लड़ाई दिनों दिन कठीन हो रही है राज नेतिक स्वार्थ के लिए जब करप्षन का महिमा मंदन शुरू हो जाए और इसमें निरलज्जता की सारी हदे पार हो जाए तब करप्षन को बहुत ताकत मिल जाती है इसलिए तीसरे कारिकाल में एंडिये सरकार का बहुत जादा जोर हर तरह के करप्षन को जड़ से उखाड फैंकने का होगा भाई और बहनों भाजपा के हर कार करता के लिए हमेशा से दल से बड़ा देश रहा है सेवा भाव से बड़ी राजनीति कोई नहीं हो सकती इसलिए हमें सेवा भाव को सर्वोपरी रखने की प्रंपरा को निरंतर मजबूत कर रहा है भाजपा का कार करता जनाकांख्षाओ जन भावनाओ और जन अपेक्षाओं का प्रतलिदित्व करता है और यह हम कभी भोल नहीं सकते हैं जरूरी है कि समाज के हर वर्ग से और हर व्यक्ति से हम निरंतर संबात करते रहें साथ्यों कुछी दिनों में देश छत्रपति सिवाजी महराज के राज्या विशेक की तीन सो पचासवी वर्षगाठ बनाएगा उनका जीवन अपने आप में इस बात की प्रेड़ा है कि देवपत पर अड़ी कैसे रहा जाता है अपने देवपत में भी हमारी महनत में कोई कमी ना रहे हम पुरी निस्टा से पुरी मांदारी से देश की सेवा करते रहें हमारे जीवन के बहुत बड़ी कसोड़ी होनी चाहिए हम सभी मिलकर देश के लिए काम करें हम देश हित को सर्वोपरी रखें तभी हम अपने लक्षों को हासिल कर पाएंगे हमारा सम्विदान हमारी गाइडिंग लाइट है इसी साल हमारे सम्विदान के 75 वर्ष पुरे होने जा रहे है केंद्रे की एंडिये सरकार सभी राज्यों के साथ चाहे वो किसी भी दल की क्यों न हो मिलकर काम करेंगी विच्षीद भारत के लख्ष के लिए हम खुब महनत करेंगे जम कर महनत करेंगे हमारे पास रुकने का थमने का समय नहीं है ये राश्ट नीति के लिए एक जूट होकर आगे बढ़ने का समय है विच्षीद भारत के हमें निरंतर बड़े फैसले लेने है भारत के उजबल भविश के लिए उत्तम फैसले भी लेने है छे दसक के बाद देश के मतदाताओं ने एक नया इतिहास रचा है छे दसक बाद किसी गढ़बंदन को एंडिये को लगातार तीसरी बार देश की सेवा करने का आउसर दिया है जनता जनार्दन के साथ विश्वास का ये अटूत रिस्ता ये लोग तंत्र की बहुत बड़ी शक्ती है आपका आशिरवाद नए उत्सा नए उमंग के साथ काम करने की हमारी उर्जा है मैं हमारे अध्यक्ष स्रिमान नड्डा जी और संगठन की केंद्र की टीम